श्री गुरु भियो नमाहा के श्रीषाह नमस्स भहे साध्याक्षाए अधि मंचा आगा श्री हれ anytime इवम अन्येशा विर्ज्वाम सहा, विर्ज्वाम सहा, एवम अन्येशा सपिवागिनागा। मेरा विशय है वही जिक सानी कि में रिष्टे विश्णा रोगा। इसफी से पर मेरा वैक्षर होगा। मेरा करिक्रम, ये विश्वान का जिए मेरा वी जिर्ज्वागा। मेरा कोड़ को ठारची विश्वागा करें रिष्टे शागा। प्रश्टी से यह सब्सक्राइब हो जो जो प्रश्टी बहुत महाँ सब्सक्राइब प्रश्टी बहुत में सत्या मत्ति हो जो जो जितना परकेपाण, फिर्ष्टी केरे में दो जो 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 जो. वेद संबत में अगोई वेद को भी देखे अलेकर देखे वेदिशाप्तर इसके पैसे प्रुष्टी माने क्या है कि प्रुष्टी माने सर्जाहा तर्जनम तुपत निदी इससरखा आज है विज्ञान माने क्या है विविदम विरूपम वा ज्ञानम विज्ञानम अनुभवयुतम ज्ञानम विज्ञानम इसे वेद में भी प्रेयोग मिलता है तुम ज्ञानमयो विज्ञानमयोसी तुम ज्ञान हो विज्ञान भी हो है तो ज्ञान क्या है विज्ञान क्या है गीता में भी एक वचन मिलता है, ज्ञानम ते हम सविज्ञानम इदम वक्षाम यशेशताहा, ते अहम ज्ञानम एवं विज्ञानंच वक्षामी, ज्ञान को भी बोलता हूँ, विज्ञान को भी आपको बोलता हूँ, तो विज्ञान क्या है, ज्ञान क्या है, इसके लिए व करेंगे आटमसाथ गरेंगे अनुभूती जब जपायेंगे इसे अनुभाव जनन मिलता diesel आघंवंड जयंग.. उसको इसन अनुभाते इस ज्हक्णाव चोोग山 हैं मिल इस वाकिष से जो ज्ञान आता है उसको ज्ञान करें जो ज्ञान आता है। लिए वेध कि स्रेश्चि का उभी कि जिनकी सुष्टी नारिके टीकि लिए अ‍धल के लेकिन तिम्ह्य मिलता है कि प्रजापतिरका मैत रजास्र जaden अगने रुगवेदा हाँ वायोर यजरुवेदा हाँ वायो से यजरुवेद की उत्पत्ती हुई आधित्यात सामवेदा हाँ सूर्य भगवान से सामवेद की उत्पत्ती हुई ऐसा उलेक मिलता है पुरुश सुक्त में भी मिलता है तेन देवा अयजंता पशुक गुष्टा गुष्चक्रे वायुव्यान आरण्यान ग्राम्याश्चे तस्मा अद्यज्ना सर्वाहुताह रुचस्सामानी जज्ञिरे छंदागुंसी जज्ञिरे तस्मा आत यजुस्तस्मा दजायता विराट पुरुष्ट से रुगवेद की उत्पति हुई छंदस की उत्पति हुई यजुरुवेद की उत्पति हुई सामवेद की उत्पति हुई यह मिलता है अब पुरुष्ट सुक्त का विचाफ जब करेंगे स्रिष्टी का वर्णन मिलता है ब्राम्हनो ओस्यमुखमासीत बाहूरा जन्यकृताह उरूत दस्यद्वैश्याह पद्भागुम् शूद्रो अजायता चंद्रमामनसो जाताह चक्षो सूर्यो अजायता मुखादिंद्रस्चाग्निष्चा प्राणाद्वायुर जायता नाभ्या आसी दंदरिक्षम शीरिष्णोद्यव समवर्तता पद्भाम्भो मिर्दिश शोत्रात तधालो कागु अकल पयन। ईसलोक की स्रिष्ष्टी हुई ऐसे ब्रामपन उस्से मुखामासी मुख से विराटपरुस्चा मुख से ब्रामण की उत्पत्य हुई और बाहू से राजन्य क्षत्री की उत्पति हुई, उरू से वैश्च की उत्पति हुई, पद्भ्याम शूद्रो जायता, पादभाग से चतृत वरण की उत्पति हुई, चंद्रमा मनसो जाता हा, मनस से चंद्रमा की उत्पति हुई, चक्षो सूर्यो जायता, नेतर से सूर की उत्पति हुई ऐसा ही लोक का उत्पति कैसे वर्णन है जब लोक का लोक की स्रिष्टी के बारे में विचार कर रहे हैं है तो स्रिष्टी करता को नहीं मीमावसा शास्त्र में जब भावना का विचार करते हैं तब भावना को कृति कहते हैं कृतिमान करता जब कृति है है तो जरूर करता है यहां सरस्थी मैं और कृति से हो रही है सरस्थी हैं तो जरूर habitats which है विचार करना पड़ेगा ज्याइशास्त्र में बोलते हैं इससे कृतिमान को नहें समझ में आता है और ज्ञानादिकम न प्रथिव्यादि वृत्ति चेतन गुन अत्वाथ इस तरह का अनुमान से इश्वर की सिध्धि करते हैं बगवान ही स्रिष्ठी करता है इश्वर स्रिष्ठी करता है विचार करते हैं और उपनिशत्में मिलता है तुमेवकेवलं करता सी तुमेवकेवलं धरता सी तुमेवकेवलं हरता सी तुमेवकेवलं करता सी तुमेवकेवलं करता सी तुमेवके सजातो अत्यरिच्चत पुरुष सुक में मिलता है। हई तो पुरुष है, विराठ पुरुष ही सृष्टी की करता है। और एक उपनिश्थ में मिलता है, यतोवा इमानि भूता निजायंते, एनजाता निजीवंती, यत्प्रयंत अभिसंविशंती, तदवीजिज्ञासस्वा तदब्रह्महेटी। उर्ग शृष्टी करता है। सर्वम जगदितम त्वत्तो जायते सर्वम जगदितम त्वत्त स्ष्ठती सर्वम जगदितम त्वईलयमेश्षती सर्वम जगदितम त्वई प्रत्यती तुम ही स्रिष्ठी करता हो बोलके गनपती के बारे में है और प्रजापती के बारे में मिलता है प्रजापती रकामयत जय तैनल्त तो इंगेधो के तरभ мо conquer प्रिश्थि करता है इसा मुल रहा मैं कि हिरण ये गर्भा सुगुत में भी अध्यजिय गर्भ्ध समवर्त अग्रे भूतत्य जातकप तीक अध्य है झ्रीजिय करता है तो किसको माने गनपपति को माने स्रिष्टि करता अत्वा विराठ पुरुष को माने अत्वा ब्रह्मा को माने अत्वा हिर्णगर्व को माने प्रजापति को माने को नहीं स्रिष्टि करता तो एक्चुली एकी है क्योंकि एकम सद्विप्रा बहुदा बहुदा वदंती एकी तत्व को बहुत नाम से पकारते इसके लिए प्रमान क्या है उपनिशत में मिलता है। तुम ही ब्रम हो, तुम ही रुद्र हो, तुम ही शिव हो, तुम ही सब कुछ हो। है तो एकी तत्व है एकी तत्व से स्रिष्टी की उत्पत्ती हो रही है है तो स्रिष्टी के आधी में क्या पदार्थ था क्या चीज था उसके बारे में सोचने के लिए नासदी सुक्त का विचार करना पड़ेगा नासदासी नोसदासी तदानी इम नासी द्रजोनो व्योमो परोयत नासदासी असद भी नहीं था सद भी नहीं था लोक भी नहीं था व्योम भी नहीं था और उर्धु लोक भी नहीं था कुछ भी नहीं था हैं तो क्या था फुर्घ है। निर्भी कल निर्वी कलपक आकार में निरिविकार्म रूप में सिर्फ ने आःया i कि ऐने स्रिष्थी के बारे में विश्रस्री कारें घर करेंगे ब्रह्माक्वली में मिलता है। तस्मा द्वा आत्मना आकाश संभूताहा आकाशा द्वायुहु वायो रग्निही अग्ने रापाहा अध्य प्रधिवी प्रधिव्या ओशधयाह ओशधिव्यो नम अन्नात पुरुशाहा इस रिश्टी का क्रम है। आत्मा से आकाश की उत्पति हुई आकाश से वायु की वायु से अग्नी की अग्नी से आपाहा जल की और जल से प्रधिवी की उत्पति हुई प्रधिवी से ओशधी का सस्य का उत्पति हुई और ओशधी से अन्न की उत्पति हुई इसी करम को कैसे माने वेद भगवान बता कि नगयरा एन उसको उल्टा बोलना नहीं है सिद्य मजौत बोलता है उसको मैंना है क्या इसा नहीं उसमें Said Kya以前 ते कार्योगुना कारण कार्य गुनान आषंत मैं plant एक न्जाय में मैं कारण में कारण में जो ग्यून रहता है वह का ने कारण क्या है इसे दागा किस क्वालिटी का दाग है उसी तरका कबड़ा बनेगा लाल रंग का दागा है लाल कबड़ा बनेगा अच्छा क्वालिटी का दागा है अच्छा कबड़ा बनेगा है तो कारण में जो गुन है वो कार में आएगा तो कारण क्या है यहां आकाशा आकाश से वायू की उत्पति आकाश में गुण कुण सा है शब्द गुण कम आकाश हम आकाश में शब्द गुण है इसलिए वह आकाश से जब वायू की उत्पति होती है वह शब्द का गुण होना चाहिए क्योंकि आकाश में जो गुण है व वो वायू में आया ऐसा ही वायू में जो गुण है वायू से अगनी की उत्पति वायू में जो गुण है वो अगनी में आना चाहिए तो वायू का जो गुण है वो अगनी में आया अगनी से किसकी उत्पति जल की उत्पति है तो अगनी में जो गुण है जल में आना चाहिए बुल में कुछ सब्स पर अनिक और सब्स है तो अलमें जो गुण है वो प्रस्थ इसलिए जो विद में बताया गया जो छीज़ है किस से किसकी उत्त á tty इसमें वेज्जानी कमश्व इस तर्का विचार इस पत्र में प्रस्तू किया गया है इताद्रिशा बाहदावकाशाहबद भी प्रदत्ताहा इत्यताहा सर्वेब्याहा धन्यवादाहा